So guys, आसकी विड़ो हम बात करने वाले हैं, Oneplus के All Devices के अपने फोन के अंदर iPhone के Keyboard को Access कैसे कर सकते हो, guys, होता क्या है, Android Devices में mostly क्या है, by default ही कि उसमें Google का Keyboard देखने को मिलता है, बट अगर आप iPhone के Keyboard को Access करना चाहें, तबने फोन के अंदर easily कर सकते हैं, Well guys, उसके लिए requirement होगी, हमें एक थर्ड पार्टी है, जिसका डावलोली लिंक आपको discussion पाड़ों मिलेगा, यहां पर डाटली प्ले स्टोर में आएंगे, सर्जमार में टाइप करेंगे Green Apple Keyboard, So यह वाली अपनी कैसा साब को मिल जाएगी, इसको हमें setup करना अपने phone के अंदर, open में लफ्ष क्लिक करना है, इस तरह से interface आपको देखने को मिलेगा, यहां पर three permissions को हमें on करना होगा, पहले वाले पे लिक करते हैं, तो इस तरीके से options देखने को मिलेंगे, यहां पर करना क्या है, इस green apple keyboard को on करके ok करना है, and again ok कर देना है, तो इस तरीके से पहला permission on हो जाएगा, then इसके बाद back करना है, यहां पर आएगा switch input methods पे, इसको प्रेस करना है, इसके अंदर भी आपको green apple का application का option मिलेगा, इसको प्रेस करते विए set कर देना है, then इस set हो जाएगा, and finished भी क्लिक करना, और इसका जो use interface है, बहुत ही easy था, और यह भी set हो चुका है, आपको दिखाना चाहूँगा, इसमें देखेंगे, तो कुछ इस type का keyboard हो जाएगा, हाँ एक शीज इसमें देखने को मिलती है, I think आपको भी इस चीज की requirement होगी एक तरीके से, अगर नहीं है तो आप इसका use करिया, otherwise आप इस तरीके से होता ना, कि लोग चाहते हैं, interesting थोड़ा सा आता है, feed उंगरा लेने के लिए use कर सकते हो, कुछ time तक, इसमें अगर मैं अपना नाम टाइप करता हो ना, इस तरीके से, जैसे कि मैंने टाइप किया अपना नाम, इस तरीके, यहां पर जो suggestion keyword गूगल के अंदर आती हैं, वो इसके अंदर नहीं आती है, तो अगर यह आपके लिए कोई disturbing नहीं दे रहा, तो आप यूज़ कर सकते हो, हाला कि इसके अंदर और manual settings मिलती है, जिसमें key press करने से sound आती है, vibration आती है, वो सब चीज़े, इस एप से ही easily box को इस तरह से चेक माल करते हुए, और अगर आपको theme बदलना है, उसके लिए इसका premium लेना पड़ेगा, प्रीमियम काफी highest तो नहीं है, बट यहां पर 250 के something मिल जाएगा, तो यह तरीके से जो लोग अपोर्ट नहीं कर सकते हैं, उनके लिए यह नहीं है, तो आप जो है free वाला ही use करिए, otherwise आप premium यूज़ करेंगे, इसके अंदर जो यह basic settings आपको मिल जाता है,